Hello friends and welcome back to the channel. आ गए हम आज अपने नए वीडियो पे, जो है एपेक्स टाइल गार्ड के बारे में। Asian paints का एपेक्स टाइल गार्ड बहुत ही डिमांडेड प्रोडक्ट है कि लोग मुझसे पूछते हैं कि हम exterior जो हमारी टाइल्स हैं, खपरैल हो गई, बाहर का रैंप हो गया, या किसी भी तरीके के BRICS है जो हमारे फ्रंट के अंदर लगी हुई है या हमारे interior के अंदर लगी हुई हैं, मतलब जो डिजाइनर टाइल्स आती हैं, मतलब आ, मिट्टी टाइप की, उसके ऊपर हम क्या करें, उसके ऊपर आप कर सकते हैं Asian paints का एपेक्स टाइल गार्ड। इसके बारे में हम पूरी बात आज करेंगे। जो ये प्रोडक्ट है एपेक्स टाइल गार्ड, ये बेस्ट इन क्लास प्रोडक्ट है interior और exterior surfaces के लिए, BRICS के लिए एंड किसी भी तरीके के सरफेस के लिए जो थोड़ा सा रफ हो। और जो ये प्रोडक्ट आता है ये हाईली ड्यूरेबल प्रोडक्ट है विद सॉफ्ट शीन फिनिश। ये नहीं है कि ये हार्ड प्रोडक्ट है तो इसकी फिनिशिंग गंदी सी है या कुछ है। ये जो प्रोडक्ट आता है ये आता है हाई वॉशेबिलिटी के साथ और सॉफ्ट शीन फिनिश के साथ। उसी तरीके की सॉफ्ट शीन फिनिश जैसे हमने प्लास्टिक पेंट में बात करी थी, इसका मतलब एक्रेलिक इमल्शन के अंदर बात करी थी, उसी तरीके की फिनिशिंग के साथ ये प्रोडक्ट आता है। जो ये प्रोडक्ट आता है ये आता है anti fungal, anti bacterial, anti algae सारी चीज़ों के साथ। रेट के हिसाब से जो इसकी खूबियां हैं बहुत ही ज़्यादा हैं, बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है और आप इसको किसी भी सरफेस पे, interior या exterior पे लगा सकते हैं आंखें बंद करके। इस प्रोडक्ट में आता है क्रैक ब्रिजिंग टेक्नोलॉजी। नई चीज़ नहीं है कि मैं इसको आपको डिटेल के अंदर समझाऊं, सारे वीडियोस के अंदर क्रैक ब्रिजिंग टेक्नोलॉजी के बारे में बता रखा है। और उस क्रैक ब्रिजिंग टेक्नोलॉजी के साथ साथ इसके अंदर आती है हार्ड फिल्म, जो प्रोडक्ट की आपकी जो लाइफ है आपकी चीज़ के ऊपर वो डबल कर देती है और लॉन्ग लास्टिंग इफेक्ट देती है एंड फेड नहीं होती है, एंटी फेडिंग के साथ आता है ये प्रोडक्ट। अब बात करते हैं थोड़ी सी इसकी एप्लीकेशन के बारे में। जो ये प्रोडक्ट है इसके नीचे आपको किसी भी तरीके का कोई भी प्राइमर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। इस, इस प्रोडक्ट की एप्लीकेशन डायरेक्टली आपने करवानी है, कोई भी प्राइमर, कोई भी सरफेसर, कुछ भी इसके नीचे नहीं चाहिए। एंड अगर आप इसको किसी भी exterior सरफेस या exterior टेक्सचर के ऊपर यूज़ कर रहे हैं तो उस पर आपको पुट्टी भी नहीं लगानी है। इस चीज़ का आपने ध्यान रखना है, आपने पुट्टी का बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है, उस सरफेस को बिल्कुल प्लेन आपने नहीं करना है। रफ सरफेस के ऊपर ये अच्छी तरीके से पकड़ करता है। अब बात करें इसकी पैकेजिंग की, एक लीटर, चार लीटर, दस लीटर और बीस लीटर में इसकी पैकिंग अवेलेबल होती है कंपनी के अंदर। डाइल्यूशन की बात करें तो 200 से 300 ml इसके अंदर पानी डलता है। मैं फिर से बता रहा हूं, इसके अंदर पानी डलता है, वाटर डाइल्यूशन चाहिए होती है इसको। एंड ट्राई करना है आपने कि टूथपेस्ट टाइप पेस्ट बन जाए, बिल्कुल पानी ना बना दें आप इसको, क्योंकि ये हार्ड रहेगा तभी ये लाइफ अच्छी देगा वॉल के ऊपर। एंड प्रोडक्ट थोड़ा गाढ़ा होने की वजह से इसको आपको अच्छी तरह से मिक्स करना है, किसी डंडी के साथ या कोई मिक्सर आता है छोटा उसके साथ। एंड किसी भी तरीके के इसके अंदर एयर बबल या कोई भी चीज़ नहीं होनी चाहिए। अब बात करें इसकी शेड रेंज की तो 36 शेड्स इसके अंदर अवेलेबल होते हैं कंपनी के अंदर। या हम बोल सकते हैं सारे के सारे कलर्स हम मशीन के थ्रू टिंट करते हैं। इसमें बेस आता है Tg1 के नाम से, Tile guard 1। इसका मतलब इसके अंदर सारे डार्क शेड्स टिंट हो सकते हैं, लाइट शेड्स भी टिंट हो सकते हैं, बट कंपनी प्रेफर नहीं करती है। अब बात करें इसके ड्राइंग टाइम की कि पर कोट हमें ड्राइंग टाइम इसको कितना देना है। चार से छः घंटे का ड्राइंग टाइम इस प्रोडक्ट का है। थोड़ा गाढ़ा प्रोडक्ट है, सूखने में टाइम लेगा, बाकी मॉइस्चर के ऊपर डिपेंड करता है। कई बार सर्दी है, कई बार बारिश हुई है, तो हो सकता है थोड़ा सा टाइम ज़्यादा ले। आपको इस प्रोडक्ट का पूरा कोट को सूखने का टाइम देना है। अब बात करें इसकी प्राइस रेंज की, तो इसकी प्राइस रेंज अराउंड आती है ढाई सौ रुपये से लेके साढ़े तीन सौ रुपये लीटर के बीच में। अब बात करें इसकी कवरेज की, तो इसकी कवरेज अराउंड आती है चालीस से पचास स्क्वायर फुट डबल कोट के अंदर। कवरेज थोड़ी सी कम है, पर प्रोडक्ट की लाइफ जो है वो बहुत ही अच्छी है, प्रोडक्ट की ड्यूरेबिलिटी बहुत ही अच्छी है और प्रोडक्ट की वॉशेबिलिटी बहुत ही अच्छी है। एक्सटीरियर टेक्सचर्स पे, एक्सटीरियर रूफ्स के ऊपर, खपरेल पे, पैराफिट पे, कहीं पे भी आप इस प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हैं। किसी भी तरीके की कोई भी प्रॉब्लम इस प्रोडक्ट में नहीं आएगी। बस आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, अपनी फैमिली का ध्यान रखें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें एंड शेयर करें। Thank you.